कानपुर सहर में 24 घंटे के अंदर 16 लोग कोरोना पॉजिटिफ मिले हैं इससे स्वास्त महक में और प्रशाशन के माथे पर भी पसीना आ गया है शहर में कोरोना संक्रमित लोगों के संख्या अब 45 हो गई है इसमें एक बुजर्ब ठीक होकर खर जा चुकी है जबकि दूसरे रेडी मेट कारोबारी की मौत हो चुकी है शनिवार रात में आई रिपोर्ट में किद्वई नगर के गल्ला वहपारी का बेटा मचहर्या का यूवा कूली बजार के साथ लोग और मदरसे के साथ छात्र है जिनमें कुरोना संक्रमित की पुष्टी हुई है सनिवार को किद्वाई नगर छेत्र के 50 वर्षे गल्ला वैपारी के छोटे पुत्रे में कुरोना के संक्रमण की पुष्टी हुई उसकी जाश प्राइवेट लैप में कराई गई थी जानकारी होते ही पुलिस पसासनिक और स्वास विबाग की टीम के द्वाई नगर इस सेथ अपार्टमेंट पहुँच गए पर छेत्र को चरो तरफ से सेल कर दिया वहीं एक 22 वर्षे युवक में कुरोना संक्रमण की पुष्टी हुई तो उसका पता कानपुर दिहाद के डेरापुर का बताया गया था लेकिन बाद में पता गलत मिला वह मचरिया का रहने वारा है उस जगा को सील कर दिया गया कुली बजार कर्णल गन जाज मो के मदर्शा पंकी के नरायना मेडिकल कॉलेज समेथ हैलेट के डॉक्टरों और पेरामेडिकल स्टाफ का थ्रोट और नेजल स्वाप के 270 नमूने लेकर जाज के लिए भेजे गई थे जीएसवीएम मेडिकल कॉलेज कोविड-19 लैब में जाज के बाद देर रात तक चौदा की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है जिसमें कूली बजार के साथ लोग है और मदर्शा के बिहार के रहने वाले साथ-छाथ सामिल है मेडिकल कॉलेज ने देर रात ही रिपोर्ट से जिलादी कारी और सीमो को अबगत करा दिया सीमो डॉक्टराश शोक शुकला ने बताया कि गुरुवार को शहर के हौट स्पोर्ट छेतरों से संदिग्दों के नमूने जाज के लिए गए थे उनमें से 14 में कोरोना के संक्रमन की कुस्टी हुई है शहर में अब तक मिले कोरोना संक्रमितों की संध्या 45 हो गई मेडिकल कॉलेज की हैलेट के कोबिड-19 हॉस्पटेल में भर्ती करा गया है उनके घर के साथ छेतर के लोगों को कुरेंटाइन करा दिया गया कारपोर से समवाता था अमिठाकुर की रिपोर्ट